वेलकम फ्रेंड्स नाव लीड़ सी इस्ट्रक्चर ऑफ एन अनौ वील देखने के पहले थोड़ा सब्रेकर अगने पढ़ा हुआ है एक फ्लावर के अंधर जो फीमेल फ्लोरल पाठ होता है फ्लावर का उसको हम गाइनोसियम बोलते हैं, so गाइनोसियम is the female reproductive floral wall of the flower, individual गाइनोसियम को हम कारपल बोलते हैं और जो एक कारपल होता है, इसमें तीन पार्ट्स होते हैं, जैसा कि हमने अल्रेड़ी पढ़ा हुए हैं, इसमें जो ऊपर का पार्ट होता है इस पर्टिकिलर पार्ट, इडिस कॉल्ड एस स्टिग्मा, उसके आद में यह जो मिडल पार्ट होता है, इसको अम स्टाइल बोलते हैं, इस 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 ताइल और और अभी यहां पर ओवरी के अंदर जो होता है, इसके अंदर ओविल का प्रिजन्स होगा, so इस ओवरी, so एक ओवरी के अंदर एक या एक से ज़्यादा ओविल का प्रेजन्स हो सकता है, and over can have the presence of one or more ovules in it. अभी इसके अंदर जो ओव्यूल प्रेजेंट है यह ओव्यूल का अगर स्ट्रक्चर हम देखते हैं तो यह स्ट्रक्चर में एक डाउन्वोड डाइरेक्टेट ओपनिंग है जिसको हम माइक्रोपाइल बोलते हैं और यहां पर यह इसका एक्सिस है यह एक्सिस यहां पर आक डाउन्वोड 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 डाउ axis is called as enatropous ovule, ovule having downward directed opening and a bent axis is called enatropous ovule, ऐसे ovule को हम enatropous ovule बोलते हैं एक ovule जो होता है, यह एक integumented megasporangium होता है, so ovule is integumented megasporangium now why it is called as integumented megasporangium, because इसके अंदर megasporogenesis होगा, मतलब megaspor का formation होगा, इसके पहले हमने यहाँ पर enter का structure पढ़ा था, जहाँ पर हमने microsporogenesis देखा था, जिसमें pollen grain आगे चल करके male gametophyte में develop होगा था, so ovule एक ऐसा structure है, जिसके अंदर female gametophyte का develop होता है, और female gametophyte को हम megaspor भी बोलते हैं, so ovule एक ऐसा structure है, जिसके अंदर megasporogenesis होगा, और इसलिए ovule के structure को हम megasporangium बोलते हैं, एक जो ovule होता है, it is an integumented megasporangium, अगर vertical section लेता हम यह ovule का, ovule के अंदर जो यहाँ पर ovule present है, अगर मैं इसका vertical section लेता हूँ, so it will look like this, so vertical section लेने के बाद में हमारा ovule ऐसे दिख रहा है, so एक vertical section of anatropos ovule में measure दो पार्ट होते हैं, एक पार्ट यहाँ पर यह इसका axis हो गया, जिसको हम stock बोल सकते हैं, और दूसरा पार्ट इसका यह पूरा body हो गया, so ovule के पूरे structure को हम दो पार्ट में यहाँ पर divide कर सकते हैं, एक इसका stock होगा, which is also called as axis of the ovule, और दूसरा होता है, body of the ovule, जो stock होता है, यह इतना पूरा portion जो यह stock है, जिसके उपर body जो प्रेजेंट है, अब यह stock के बारे में अगर हम देखते हैं, stock को study करते हैं, so this stock is also called as funicle or funiculus, so this is the funicle or funiculus, अभी funiculus क्या करता है, यह funicle or funiculus, यह पूरे ovule के body को, जो larger part है ovule का, so यह body को attach करता है, to this fertile tissue, यहाँ पे एक fertile tissue होता है, जिसको हम placenta बोलते हैं, here is the presence of placenta, so placenta एक fertile tissue होता है, यह fertile tissue को यह stock होता है, जो ovule का stock है, यह पूरे body को वहाँ पे ले जा करके attach करेगा, so आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, पूरा यह body है, यह placenta को attach है, through the funicle or funiculus, so this stock of the ovule is called as funicle, or it is also called as funiculus, अभी जो funicle और funiculus होता है, इसका कुछ part जो है, ovule में यह seed को attach हो सकता है, even after the maturity of the seed, एक seed mature होने के बाद में, क्योंकि यह ovule है, आगे चल करके, जब male gamet से fertilize होगा, तो zygote का formation होगा, embryo बनेगा, और आगे चल करके वही एक seed का formation करता है, so यहाँ पर जो funicle का कुछ part है, यह mature seed में भी हो सकता है, हमें देखने को मिल सकता है, जिसको हम rafae बोलते हैं, so rafae is the part of funicle which may remain attached to the mature seed also, इसके बाद में हम ovule के body के बारे में study करते हैं, जो ovule का पुरा body होता है, this entire structure is the body of the ovule, so एक ovule के body में क्या-क्या हो सकता है, यहाँ पर देखो आप लोग की ovule का एक चलाजल end है, उसके बाद में दूसरा है एक end है, जिसको हम micro-pillar end बोलते हैं, so यह ovule का दो end हम इसको ऐसे बना सकते हैं, micro-pillar end और चलाजल end, so ovule का जो body होता है, body के अंदर एक larger part यहाँ पे center में प्रेजेंटेज जिसको हम नूसिलस बोलते हैं, so ovule को major 3 part में हमने डिवाइड कर दिया, एक तो central bulky part जिसको नूसिलस हमने बोला, एक micro-pillar end हो गया, और दूसरा चलाजल end हो गया, so body of the ovule is the major swollen part of ovule होता है, part of ovule present on this stock, stock के उपर एक major swollen part ovule का that is called as body of the ovule, अभी यह जो body ovule का है, इसके अंदर एक nूसिलस का presence होगा, तो सबसे पहले हम नूसिलस के बारे में देख लेते हैं, जो नूसिलस होता है ovule के अंदर, यह नूसिलस major central bulky portion है, ovule के body का, so it is the major central bulky portion of ovule, अभी इसके अंदर यह नूसिलस के अंदर कुछ deployed parenchymatous cells होते हैं, so this Nucilus has the presence of deployed parenchymatous cells, इसके अंदर जो यहां पे cells present होंगे Nucilus के अंदर, वो सभी cells deployed होते हैं, and these all deployed cells are called as parenchyma, यह parenchyma cells होते हैं, जो की deployed in nature होते हैं, इसके बाद में Nucilus के बाद में यहां पर ऊपर जो basal part है ovule के body का, that is called as chalaza, so chalaza क्या होते हैं, ovule का जो basal part है ovule के body that is called as the chalaza, और वो end को हम chalaza end बोलते हैं, so basal part of ovule's body, basal part of ovule's body is called chalaza, and that end is called as chalaza end, वो end को जो हम chalaza end बोलेंगे, so ovule के body का जो ऊपर का part है basal part, that end is called as chalaza end, और इसके opposite जो यहां पर एक end है, उसको हम micro pillar end बोलेंगे, उसके बाद में यह जो nucellus है, यह nucellus को एक protective covering होता है, and that protective covering is called as integument, so third point अपने ovule के body का होगा, that is the integument, so what are the integument, integument are the protective covering, which protects the nucellus of the ovule's body, जो ovule के body में nucellus present है, उसको protect करने या काम जोई integument करते हैं, integument का होते हैं, these are the protective coverings, यह protective coverings होते हैं, which protects the nucellus, यह nucellus को protect करने या काम करेंगे, integument में हम देख सकते हैं कि दो layer हैं, एक outer layer हैं दूसरा inner layer है, outer layer आगे चल करके जब seed mature होगा, तो उसमें यह testa का formation करेंगे outer layer, और inner layer जो होते हैं वो tegument का formation करेंगा, उसको tegument बोलते हैं, यहां पर जो outer layer है, that is called as testa, and the inner layer is called as tegment, जो angiosperms होते हैं, angiosperms के case में जो यहां पर integument में दो layer ही होते हैं, और इसलिए ऐसे ovule को हम by tegmic ovule बोलते हैं, so in case of angiosperms, the angiosperms have the presence of two integument, दो integument का presence होने के वज़े से ऐसे ovule को by tegmic ovule बोलते हैं, integument के बाद में जोए यहां पर एक micropyle present है, micropyle क्या होता है, यह जो integument होते हैं, these integument leave an opening at the end, and that opening is called as micropyle, so what is the micropyle, it is an opening left by the integument, यह जो micropyle होता है, आगे चल करके इसका हम function देखेंगे, कि micropyle जोए यह pollen tube जो उपर से आएगा तो यह pollen tube को entry देता है, fertilization के लिए, और जब यह seed आगे चल करके, यह seed में develop होगा after fertilization, so mature seed होने के बाद में, जब seed को germinate होना होता है, तो उसके लिए यहाँ से water की entry होती है, और उसके बाद में जो radical develop होगा, वो radical will come out through this micropyle end, और micropyle pile के opening से वो बाहर की तरफ आएगा, उसके बाद में यहाँ पर center में, Nucilus के अंदर, जो है, micropillar end पर है, यह जो पुरा Nucilus का structure है, यह Nucilus के structure में अगर हम देखते हैं, यह Nucilus का दो end हम इसको दो end बता सकते हैं, यह वाला जो end होगा, Nucilus का उसको micropillar end बोल सकते हैं, because it is towards the micropyle, और Nucilus का जो दूसरा end है, उसको हम बोल सकते हैं, because this end of the Nucilus is towards the chalazal, end of the body of the ovule, so, यहाँ पर Nucilus का micropillar end है, यह micropillar end पर हम एक structure देख सकते हैं, जिसको embryo sack बोलते हैं, so, this entire structure is called as embryo sack, so, इसमें 4th point हैगा हमारा, that is the embryo sack, अभी यह embryo sack होता है, यह embryo sack के अंदर, एग apparatus होता है, यह पूरे structure को हम एग apparatus बोलते हैं, जिसमें एग cell होता है, जिसको हम female gametophyte भी बोलते हैं, पूरे structure को हम female gametophyte बोलते हैं, अभी यह embryo sack के अंदर भी जो हमें micropillar end पर और chalazal end पर कुछ structures दिख रहे हैं, यह वाले structure को हम बोलते हैं, एग apparatus, और यह एग apparatus में जो है, एग दो lateral cells होते हैं, तो यहां पर हमें दो lateral cells दिख रहे हैं, and these two lateral cells are called as synergates, उसके आप में एक central cell है, which is called as the egg cell, this chalazal end of the embryo sack has the presence of antipodals, three antipodal cells यहां पर होते हैं, और उसके बाद में center में होता है, polar nuclei, center में polar nuclei होते हैं, आगे चल करके fuse होंगे forming this secondary nucleus, और आगे चल करके secondary nucleus होता हैं, यह दूसरे male gametocyte के साथ fuse होगा, और यहां पर यह endosperm का formation करेगा, primary endosperm nucleus इसको बोलते हैं, अगर यह पूरा structure देखते हैं, embryo sac का, तो यह embryo sac के अंदर हमें total seven cells दिखेंगे, यहां पर तीन cells यह हैं, और तीन cells वहां पर six cells हो गए, और यह larger cell, seven cells दिखेंगा हमे, and total eight nucleus होता है, इसमें, तीन nucleus यहां पर है, तीन यहां पर है, छे हो गए, और दो nucleus यहां पर fuse हो करके, secondary nucleus का formation किये, so total eight nucleus है, so embryo sac यहां पर present है, embryo sac को हम ऐसे बोलते हैं कि it is seven celled, seven celled, eight nucleated, eight nucleated, endosporic, monosporic structure होता है, so this is all about the structure of the vertical section of anatropos ovule, अभी यह anatropos ovule में different parts के बारे में हमने study किया, अगर उसके functions हम देखते हैं, for example, यहां पर फ्यू निकल है, फ्यू निकल का क्या function होगा, इसका सबसे major function होता है, कि यह ovule के body को जो यह ovary के अंदर जो placenta है, उससे connect करके रखने का काम करेगा, दूसरा इसका function होता है, फ्यू निकल का, कि it projects the body of the ovule, यह ovule के body को project करने का काम करेगा, यहां पर micropile को orient करते हैं, ताकि उपर से जब यहां से pollen tube आएगा, तो यहां पर आने के बाद में pollen tube exactly यहां पर जा सकें, सो यह क्या कर रहे हैं, ovule के body को project करने का काम करने हैं, दूसरा जो funicle होता है, या stock of the ovule होता है, इसका important function यह होता है, कि conduction की तरह काम करता है, इसके अंदर कुछ vascular strands present होते हैं, सो जो vascular strands present होते हैं, तो यह क्या करेगा, कि नीचे से placenta से कुछ nutrition को, nutritious material को जो ट्रांसपोर्ट करता हैं, और provide करता है nutrition to the body of the ovule, क्योंकि ovule के body के अंदर, female gametophyte का development होगा, और वो development के लिए कुछ nutrition required होते हैं, and those nutrition are supplied by this funicle, so funicle nutrition भी supply करने का काम करेगा, अभी ovule के body में जो nucilus होता है, नुसिलस के अंदर जो यहां पर embryo sec का development हो रहा है, तो नुसिलस का एक particular cell जो यहां पर एक hypodermal cell होता है, deployed hypodermal cell वो cell आगे चल करके female gametophyte का formation करता है, जो आगे चल करके embryo sec फोर्म करेगा, उसके बाद में यहां पर यह चलाजल end होता है, चलाजल end से जो यहां पर integuments develop होते हैं यह end से और integuments एक protective covering का formation करेंगे, और integuments अगर यहां पर दो layer presented integument का outer layer को हम टेस्टा बोलते हैं, inner layer को tagment बोलते हैं, जब वो seed का formation हो जाने के बाद में, यह seed की covering फॉर्म करते हैं integuments, यहां पर जो टेस्टा होगा, वो seed का tough covering form करता है, जो बाहर का covering होता है, tough होता हो seed का, और जो seed का अंदर का covering होता है, वो tough नहीं होता है, transparent होता है, और थोड़ा सा thin होता है, and that is called as stigment, which is formed by the inner layer of the integument, फिर micropyle का function already हमने discuss किया, कि micropyle जो होता है, यह pollen tube के entry को allow करता है during fertilization, pollen tube कहां से आएगा, सो यहां पर stigma के ऊपर जब pollen grain आएगा, और वहां पर उसका development होगा, so pollen tube stigma को penetrate करते हुए style के through आएगा, और यहां पर ovary के अंदर, ovule का जो यहां पर micropyleur end हो यहां से entry करेगा, और जा करके, वो fuse होता है यहां पर egg apparatus के one of the synergit cell से, उसको fuse होने के बाद में, एक male nucleus जो आगे चल करके हम देखेंगे, कि वो egg cell से fuse होगा, और egg cell से fuse होने के बाद में zygote का formation होता है, so micropyle का एक important function होगा, कि यह pollen tube के को entry दे रहा है यहां पर, दूसरी बात, जब seed का formation हो जाएगा, सो micropyle वहां पर water को entry देगा, ताकि seed जोए वो germinate हो सके, जब seed germinate होगा, so radical will also come out through this micropyle, micropillar end और micropyle opening, so this is all about the structure of anatropos ovule, पनोगारी आफे देगारे जएगोगार एमें टेखें, एमेल ऑ्नल ACCत्थी थाले गा использ, के यह रहाईriver, झाल झाल